Okay then, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं CA SANKALP KANSTIYA। स्वागत है आपका इस नए सेशन में guys on DERIVATIVES। Boss, DERIVATIVES का आगाज स्टार्ट हो चुका है। वैसे तो बहुत पहले हो गया था जब मैंने आपको फॉरवर्ड्स पढ़ाया था, बट आज मैं ऑफिशियली डेरिवेटिव स्टार्ट करने वाला हूं। तो लास्ट टाइम मैंने आप लोग की परमिशन ली थी और आप लोग ने मुझे परमिशन दिया था कि हाँ सर आप पढ़ाओ हमारे को आपके हिसाब से, और अपन लोग ने लाइव ट्रेडिंग किया था। यस, आप लोगों को पता है कल मार्केट कितना वॉलेटाइल था। कल 11 बजे से लेकर 1 बजे तक जितना वॉल्यूम्स हुआ है, जितना अमाउंट पब्लिक ने कमाया है, गवाया भी है, that was insane. So options market में, यस, कल का मैं आपको खाली स्टडी बोलता हूं, if you are attentive, आप लोग ध्यान दोगे ना, then in that case you would have earned at least five to 8,000 per day on that single per day छोड़ो, for that 2 hours आप 5 से 8,000 कमा लेते हो। और कोई बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट नहीं, खाली एक 50,000 रुपया आपके पास होना चाहिए था, निफ्टी में इन्वेस्ट करना था, and easily you could have cracked five to 8,000, जैसा मैंने आप लोग को बताया था लास्ट टाइम पे। So yes, so I did it. मैंने किया काफी कॉल एंड पुट दोनों को यूज किया कल मैंने, थोड़ा स्ट्रैटेजीज बनाया, क्या होता है वो अपना लेक्चर्स में समझाऊंगा मैं। And it was a super duper fun. बस आपको अटेंटिव रहना, वो 11 से 1 बाकी सारी चीजें साइड पे, only focus on the market. एक चीज मैंने नोट किया है कि देखो मार्केट के ऊपर ध्यान नहीं दोगे ना तो मार्केट फिर बाद में आपको लॉस करवाएगा, ठीक है। जब भी, भी मैंने कोई चीज you know without research किया है या विदाउट फोकस किया है मार्केट, स्टॉक मार्केट से related, I have always burnt my fingers. So इसके लिए फोकस के साथ करेंगे तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा and it will all fall in place. Anyway, so last time, uh, मैंने एक बेसिक सेक्शन रखा था आप लोग का डेरिवेटिव से रिलेटेड, जब मैंने बताया कि कैसे स्टॉक मैनिपुलेशन होता है, ऑपरेटर ड्रिवन मार्केट होता है, तेजी मंदी, ये सब अपन लोग ने वर्ड्स यूज किया था, बेरिश बुलिश, राइट। फिर मैंने स्टार्ट करवाया था ऑप्शंस ट्रेडिंग, और मैंने आपको बताया ऑप्शंस ट्रेडिंग में पूरा गेम किसका है, पूरा गेम है प्रीमियम का। आपको 700 रुपए का 1000 शेयर खरीदना है तो आपके जेब से जाएगा 7 लाख रुपया। अब आपके पास तो 7 लाख रुपया है ही नहीं, तो 7 लाख रुपया नहीं है तो मैं क्या करूं? तो मेरे लिए सबसे बेस्ट होता है ऐसे टाइम पे ऑप्शंस कि भाई क्वांटिटी में अगर मेरे को ट्रेड करना है प्लस किसी के डाउनफॉल पे भी प्रॉफिट कमाना है तो वो एक ही मार्केट दे सकता है, and that is options market, and that what we evaluated. So अगर Right to buy call option थोड़ा बहुत समझे थे अपन, right to sell put option थोड़ा बहुत समझे थे अपन। एंड then main मेरा इंटेंशन था कि वो फर्स्ट लेक्चर में आप लोग को एक ट्रेड करना सिखाऊं, एंड अपन लोग ने यस ट्रेड भी किया, ओवरऑल अपन लोग ने प्रॉफिट भी कमाया, and yes all in all it was a good session. I am sure you would have loved it. So decrease हो रहा है अगर तो पुट ऑप्शन में अपन लोग पैसा कमा सकते हैं। दोनों चीज की थी अपन लोग ने लास्ट टाइम, कॉल ऑप्शन भी लिया था, पुट ऑप्शन भी लिया था। We made a profit, marginal profit in both of the trades, and yes it was all good. चलो सो भाई अभी क्या करना है, आज अपने को कहानी को आगे बढ़ाना है। आज थोड़ा ऑफिशियल लेवल पे आ जाता हूं मैं, आईसीएआई लेवल पे, जैसा तुम लोग को टिपिकल चाहिए होता है वैसे करेंगे आज, don't worry. So yes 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 yes, चलो बट ये जो बेसिक्स आप लोग को समझा है, trust me this basics is going to be very very helpful to you. तो चले कहानी को आगे बढ़ाए everybody, let the game begin. So derivatives market, now see again, अगर आप लोग ने देखा तो ऑप्शंस एक डेरिवेटिव है, बट ऑप्शंस में मैं रिलायंस शेयर पे खेल रहा था कि उसके डेरिवेटिव पे, मैं उसके डेरिवेटिव पे खेल रहा था। तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा that that एक अंडरलाइंग एसेट होता है which is your share, जो जैसे आपका शेयर का प्राइस है उसके बेसिस पे मेरा ये प्रीमियम ऊपर नीचे हो रहा था, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट कहने का इंटेंशन ये है कि जब मेरे अंडरलाइन एसेट के ऊपर कोई और इंस्ट्रूमेंट डिराइव होता है, that basically is called as a derivative. समझे? अब यही मैं सीधा फर्स्ट लेक्चर में आपको बोलता, भाई अंडरलाइंग एसेट के ऊपर कोई इंस्ट्रूमेंट डिराइव होता है, then obviously, uh, कुछ समझ में नहीं आता, it would have been bonkers. But अब अपने को समझ में आ रहा है कि अडानी का शेयर प्राइस गिरा तो उसकी वजह से मेरे प्रीमियम पे क्या इंपैक्ट आएगा, और प्रीमियम का मैं बाइंग एंड सेलिंग कर रहा हूं, समझ रहे हो? That is my derivative. उसको क्या नाम दिया? उसको नाम दिया ऑप्शंस ट्रेडिंग, उसको नाम दिया ऑप्शंस ट्रेडिंग। वैसे ही फ्यूचर्स ट्रेडिंग होता है, वैसे ही स्वैप्स होता है, फॉरवर्ड मार्केट अपन कर चुके हैं। So this is what basically derivative means. So चार मेजर डेरिवेटिव इंस्ट्रूमेंट है जो अपने को पढ़ने हैं अपने करिकुलम के लिए। What are those five major instruments? Forwards, futures, options, swaps. जिसमें से फॉरवर्ड्स अपन पढ़ चुके हैं, ऑप्शंस अपन लोग ने लास्ट टाइम प्रैक्टिकली एक आइडिया लिया था, आज थियोरेटिकल प्रैक्टिकली सम्स के थ्रू और उसके ऊपर क्लैरिटी लेना स्टार्ट करेंगे। Are we ready guys? Yes, चलो then then let the game begin. So DERIVATIVES मार्केट में चार इंस्ट्रूमेंट है। क्या है वो चार इंस्ट्रूमेंट एवरीबॉडी बोलो, क्या है वो चार इंस्ट्रूमेंट मेरे DERIVATIVES मार्केट के? करेक्ट, एक इंस्ट्रूमेंट है फॉरवर्ड्स, दूसरा इंस्ट्रूमेंट है मेरा फ्यूचर्स, तीसरा इंस्ट्रूमेंट है मेरा OPTIONS, एंड फोर्थ इंस्ट्रूमेंट है मेरा, बोलो बोलो, tell tell, correct, it is swaps. चारों के बारे में डिटेल में पढ़ना है। Forwards is done and options is now what we will be doing, what we will be doing. Alright guys, अच्छा, अब अगर तुम्हारे को डेरिवेटिव को डिफाइन करना है, आज भी अपन ट्रेड मारेंगे, देखते हैं, ट्राई करते हैं, टाइम रहा तो डेफिनेटली आज भी अपन लोग ट्रेड मारना चाहेंगे। अगर तुम्हारे को डेरिवेटिव को डिफाइन करना रहा तो तुम लोग कैसे डिफाइन करोगे? बोलो कैसे डिफाइन करोगे? मैं आपको बोलता हूं एकदम सिंपल वे है। लास्ट टाइम आप लोग ने जब OPTIONS पढ़ा था मेरे साथ, पढ़ा नहीं था मतलब आप लोग ने OPTIONS किया था, तो आप लोग वो शेयर बाय या सेल कर रहे थे या शेयर के ऊपर जो अपन लोग ने प्रीमियम वर्कआउट किया है उसको बाय और सेल कर रहे थे? Can I से वो प्रीमियम को बाय और सेल कर रहे थे? एवरीबॉडी प्रीमियम को बाय और सेल कर रहे थे, याद आया कि नहीं? अरे बाबा अपना एंजल ब्रोकिंग याद आया कि नहीं? यहां पे ये देखो, यहां पे जब मैंने ट्रेड डाला था, सो मैंने निफ्टी को बाय या सेल नहीं किया था, निफ्टी के फ्यूचर को, निफ्टी के ऑप्शन को बाय या सेल किया था। तो मैं प्रीमियम के बेसिस पे बाइंग एंड सेलिंग कर रहा था। आज भी अपन लोग 950, 930 को एक बार ओवरव्यू मार लेंगे, क्या अपने को शेयर लेना है नहीं लेना है। So what am I doing, वो प्रीमियम को मैं बाय एंड सेल कर रहा हूं, ठीक है। सो मेन मेरा शेयर है रिलायंस है, इंफोसिस है, अडानी है, उसको बाय और सेल नहीं कर रहा हूं। निफ्टी है उसको, इंडेक्स उसको बाय और सेल नहीं कर रहा हूं। मैं किसको बाय और सेल कर रहा हूं? उससे रिलेटेड जो प्रीमियम जनरेट हुआ है, राइट टू बाय का, राइट टू सेल का, उसको बाय और सेल कर रहा हूं। अभी अंडरस्टैंडिंग? सो जो मेरा मेन एसेट है उससे जो डिराइव हुआ हुआ प्रीमियम है उसको बाय और सेल कर रहा हूं। अच्छा, ये प्रीमियम किसके ऊपर डिपेंडेंट है? ये प्रीमियम किसके ऊपर डिपेंडेंट है? करेक्ट, ये प्रीमियम मेरा किसके ऊपर डिपेंडेंट है? मेरे मेन शेयर्स के ऊपर। अगर मेरा शेयर का वैल्यू ऊपर जाएगा और मैंने कॉल ऑप्शन लिया है तो प्रीमियम बढ़ेगा, पुट ऑप्शन लिया है और मेरा शेयर का वैल्यू नीचे गया तो भी प्रीमियम बढ़ेगा। सो बेसिकली अब वो क्या बढ़ेगा क्या कम होएगा वो आपको अभी तक इतना नॉलेज नहीं है, बट बेसिकली ये प्रीमियम किसके ऊपर, किसके बेसिस पे ऊपर नीचे हो रहा है? Based on my share value, based on my share value, समझ रहे हो? सो ये जो मेरा प्रीमियम, जो मेरा एक नया फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट बना है, वो किसके ऊपर डिराइव्ड है? मेरे अंडरलाइंग एसेट के ऊपर, called as a Derivative, called as a derivative. So यहाँ पे, यहाँ पे अपन डेरिवेटिव को अगर डिफाइन करना है, जरूरत नहीं है, बट डेरिवेटिव को अगर मेरे को डिफाइन करना है तो अब एटलीस्ट मुझे समझ में तो आएगा। अब यही मैं अगर आपको फर्स्ट लेक्चर में समझाता अंडरलाइंग एसेट और डेरिवेट कर रहे हैं एक प्रोडक्ट को, एक फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट को, you wouldn't have understood at all. And बस यहाँ पे ही ऑप्शन को ऑप्शन में छोड़ना स्टार्ट कर देता है पब्लिक, क्योंकि फर्स्ट डे से ही उसको लगता है अरे डेरिवेटिव अंडरलाइंग एसेट, बट अब समझ में आ रहा है आपको कि हाँ रिलायंस मेरा अंडरलाइंग एसेट है, रिलायंस का शेयर, बट उससे जो डिराइव होने वाला प्रीमियम है वो मेरा ऑप्शंस, वो मेरा डेरिवेटिव है। समझ रहे, समझ रहे? So we lie down a derivative contract, a derivative contract is a financial instrument, is a financial instrument whose payoff structure, whose payoff structure is derived from the value of the underlying asset. From the value of the underlying asset. वैसा समझे क्या है भैया? अब समझ रहे, समझ रहे? सो अच्छा मुझे बताओ, मिल्क का कोई डेरिवेटिव बताओ, मिल्क का कोई डेरिवेटिव बताओ। अब देखो आप लोग कैसे आंसर देते हो मस्त में। मिल्क का डेरिवेटिव है कर्ड और बटर मिल्क। <laughs> क्या ना इसे कर्ड और बटर मिल्क का वैल्यू डिपेंडेंट है मिल्क के वैल्यू के ऊपर। अगर मिल्क का प्राइस इंक्रीज हुआ <laughs> कर्ड का भी प्राइस इंक्रीज होगा और बटर मिल्क का भी प्राइस इंक्रीज होगा। सो मैं बोलता हूँ मिल्क का डेरिवेटिव है कर्ड, कर्ड का डेरिवेटिव है बटर मिल्क। क्या बोलते हो, क्या बोलते हो, समझ रहे हो कि नहीं, समझ रहे हो कि नहीं? वैसा। सो बेसिकली कोई भी चीज, कोई भी चीज किसी और के वैल्यू पे अगर प्राइस के ऊपर अगर डिपेंडेंट है then it is a derivative.
समझ रहे हो तुम लोग? अगर curd is a derivative of milk, buttermilk is a derivative of curd. If any particular value or price of an asset is dependent on the other asset, then in that case that particular asset is a derivative. समझ रहे हैं, समझ रहे हैं? सो OPTIONS का जो प्रीमियम है डिपेंडेंट है शेयर के प्राइस के ऊपर, शेयर के वैल्यू के ऊपर। तो अगर शेयर का प्राइस ऊपर नीचे होता है, then in that case the impact is on my options premium. My options premium, my options is a derivative instrument. ए समझी गुडू एवरीबॉडी? बोलो यार, समझे कि नहीं? तो अगर इधर मेरे को लिखना है एग्जाम्पल डेरिवेटिव का, so curd is a derivative of milk. यहां पे उसके पहले मैं लिख देता हूं, whenever the price of a particular asset बोलो, इंस्ट्रूमेंट बोलो, is dependent, is dependent on the price of another asset or instrument, the former, क्या बोला, the former asset or instrument is called as a derivative. थोड़ा ज्यादा अंग्रेजी हो गया, बट अब आप थोड़ा ध्यान से पढ़ोगे ना तो आपको समझ में आ जाएगा। 101% आपको समझ में आ जाएगा। Everybody are you clear guys, are you clear? बोल दो मुझे एक बार कि क्लियर हो तो मैं ये DERIVATIVES के आगे बढ़ू यार। तुम लोग को समझ में आया डेरिवेटिव क्या होता है? कल उठ के कोई पूछेगा तुम्हारे को भाई डेरिवेटिव क्या होता है तो जवाब दे पाओगे ना, और तुम जब सामने वाले को पूछोगे तो उसकी खामियां निकाल पाओगे ना, वैसा। सो, यहाँ पे second, buttermilk Is a derivative of curd. भाई कर्ड का जो प्राइस है डिपेंडेंट है मिल्क के ऊपर, बटर मिल्क का जो प्राइस है वो डिपेंडेंट है कर्ड के ऊपर। ए समझी गुरु, बराबर है। तो डेरिवेटिव क्या होता है वो अब अपने को समझ में आ गया है। अब अपन उसी के एक और लेवल आगे जाने वाले हैं, and that basically is called as options, options, option, जिसको अपन लोग ने थोड़ा समझ लिया है। ऐसा नहीं है कि नहीं पता है, अपन लोग ने ये फर्स्ट लेक्चर से थोड़ा समझ लिया है, बट आज जैसा मैंने बोला थोड़ा थियोरेटिकली समझेंगे उसको, कुछ और एग्जांपल्स डालेंगे, आईसीआई की चीजें उसमें मिलाएँगे, तब अपने को और क्लैरिटी आ जाएगा। समझ रहे हो? तो तुम लोग इतना थोड़ा लिख लोगे तो बेटर रहेगा। Please everybody write it down, copy करो फटाफट, कॉपी करो, स्टार्ट एवरीवन।
चलो अब डेरिवेटिव मार्केट को तीन लोग यूज करते हैं, ये मैंने लास्ट टाइम बताया था, आप लोग को जवाब देना है बस। अब आप लोग को जवाब देना है, तीन लोग डेरिवेटिव मार्केट को यूज करते हैं, बोलो कौन है वो तीन लोग जो डेरिवेटिव मार्केट को यूज करते हैं और क्या पर्पस के लिए यूज करते हैं, वो आप लोग को बताना है याद करके। बोलो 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 बोलो। अरे अरविंद तू समझ ना, तू और मैं सेम ही थाली के चट्टे बट्टे हैं रे। बोलो मुझे तीन मार्केट, तीन लोग बताओ, तीन पार्टिसिपेंट बताओ। Correct, very good, very good Janvi, others perfect. और ये तीनों एकदम एकदम करेक्ट यूज किया तुम लोग ने वर्ड्स। और ये तीनों का काम क्या है? लास्ट टाइम कीर्तिमान ने एक हाई लेवल डेफिनेशन दिया था, अब जब वो डेफिनेशन को अपन लोग यूज करेंगे ना तो अपने को लगेगा अरे कितना इजी है, कितना इजी है, कितना इजी है। बोलो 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 क्या? Very nice Dhananjay, very nice यार, क्या बात है यार, ये लोग एकदम चैंपियन लोग हैं यार, मजा आ गया, एक नंबर। तो मैंने इनको पूछा तीन लोग डेरिवेटिव मार्केट को यूज करते हैं, इन्होंने स्पॉट ऑन आंसर किया। फिर मैंने पूछा कि कौन क्या यूज करता है, क्या काम करता है, तीनों ने सही आंसर दिया। I hope Google drive वालों जब तक तुम लोग का भी आंसर आ गया होगा, तो आंसर is correct. अगर मैं पूछता हूं यहाँ पे, तुम लोग मानोगे नहीं, आईसीआई का क्वेश्चन है ये, थ्री पार्टिसिपेंट्स, करेक्ट। तो कीर्तिमान वाला, फिर बाद में सैफ ने भी उसको कॉपी कर लिया था, तो कीर्तिमान वाला वो जो टिपिकल कॉपी पेस्ट वाला आंसर था, अब वो कॉपी पेस्ट यहाँ पे कर सकते हो because अब अपने को वो लिखना है। सो थ्री, मैं लिखूंगा नाम यहाँ पे प्लेयर्स या three participants of DERIVATIVES market.
of derivatives market? कौन है वो? वो करेक्ट, तुम लोग सब लोग ने सही जवाब दिया है। तो सर बताओ ना, हम लोग वेट कर रहे हैं। या फिर इधर भी ऐसा भी लिख सकते हैं, who all use derivatives market? Well, the answer is three people. एक, it is used by the hedgers. सही बोला, एकदम सही बोले तुम लोग। दूसरा, it is used by the speculators. And तीसरा, it is used by the arbitrager. समझे क्या? सो ये तीन लोग, तीन लोग यूज करते हैं, अ, DERIVATIVES मार्केट को। ओके, हेजर्स क्यों यूज करते हैं? आप लोग ने सही जवाब दिया है। हेजर्स क्यों यूज कर रहा है भाई? To minimize risk, to secure and protect business risk. मैं एकदम सिंपल और अपने अंडरस्टैंडेबल डेफिनेशन को यूज कर रहा हूं। तो मुकेश अंबानी, गौतम अडानी जब कोई इंपोर्ट या एक्सपोर्ट कर रहे हैं and then they are using a particular derivative instrument कि भाई उनका जो बिजनेस रिस्क है वो कम हो जाए, वो सिक्योर हो जाए, वो मैनेज हो जाए, they are called as the hedgers. So to secure slash manage business risk, right? बराबर है, ठीक है। तो बेसिकली अपने आप को बिजनेस रिस्क से, या आप इसको बोल सकते हो प्राइस रिस्क से बचाने की कोशिश। अच्छा, दूसरा, दूसरा कौन है मेरा? दूसरा प्लेयर कौन है मेरा? स्पेक्यूलेटर। आपने और मैंने लास्ट लेक्चर में क्या किया था? अपन ने किया था स्पेक्यूलेशन, खाली ये मार्केट से उंगली करके प्रॉफिट कमाने की कोशिश, बस और कुछ नहीं। ना हमारे को कोई बिजनेस रिस्क है, ना हमारे को कोई प्राइस रिस्क है। भाई हमारा तो इंपोर्ट एक्सपोर्ट से कोई दूर दूर तक लेना देना ही नहीं है। तो अगर इंपोर्ट एक्सपोर्ट से लेना देना नहीं है तो हमारा तो कोई भी फॉरेक्स मार्केट से ही लेना देना नहीं है। तो हम इसको क्यों यूज कर रहे हैं? Correct, just to earn profits. ना फॉरेक्स मार्केट से ना स्टॉक मार्केट से हमारा तो कोई लेना देना नहीं है, है कि नहीं? बट फिर भी हम लोग एंटर कर रहे हैं वो मार्केट में, क्यों? To earn profits. We are called as the speculators, we are called as the speculators. चलो, तो enter for profit motive, so to earn profit.
through price changes, ठीक है, राइट, ओके। एंड थर्ड है फाइनली मेरा arbitrage, which is like market imperfections को यूज करके प्रॉफिट अर्न करना। So to earn quick profit through market imperfections, या जिसको आप बोल सकते हो कि भाई चेंजेस इन मार्केट प्राइसेस, या मार्केट प्राइसेस तो नहीं, but basically difference in prices at same point, at same point, उसको बोलते हैं अपन आर्बिट्रेजिंग, राइट। चलो लिख लो, छाप लो, छाप लो, छाप लो, सिंपल लैंग्वेज में लिख लिया है, समझ लिया है, no tension. Please copy everybody. Done. चलो अब आते हैं अपन लोग पहले, या दू बोलूंगा मैं दूसरे डेरिवेटिव के ऊपर जो अपन लोग सीखने जा रहे हैं। पहला अपन लोग सीख चुके हैं कौन सा, forward market. Now we are going to understand a derivative instrument जिसका नाम है ऑप्शंस। सो अब आ रहे हैं अपन लोग, और मैंने तुम लोग को बोला भी था थोड़ा सा इसमें ट्रेडिंग व्रेडिंग करो तो थोड़ा और मजा आएगा ये चीज समझने में, करने में। बट, uh, मैंने स्टार्ट ऑफ द लेक्चर में बोला था कि ऑप्शंस अपना एक्टिवेट करवा लो, बोला था ना, बोला था ना। तो OPTIONS का क्या है ना, अकाउंट अगर एक्टिवेट कर, एक्टिवेट करवा लोगे तो थोड़ा थोड़ा कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। I still remember, मेरे को अभी भी याद है जब मेरे प्रोफेसर ने मुझे OPTIONS पढ़ाया था, मुझे पल्ले ही नहीं पड़ा था, बट then फिर बाद में मुझे समझ गया कि यार ये चीज तो प्रैक्टिकली करके ही होगी। तो फिर बाद में करना चालू किया एंड बस वो दिन है और आज का दिन है, ना कुछ कमाया ना कुछ गमाया, नेट नेट सब जीरो ही है, सब मोह माया है। समझ गया मुझे ये फाइनली। बट क्या पता आप लोग होशियार निकलो और अच्छा खासा पैसा कमा लो, है कि नहीं? अब अपन लोग पढ़ने वाले हैं something related to the options, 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 right? Okay, so <clears throat> चलो कल का ही एग्जांपल को कंटिन्यू करते हैं। अब आप लोग एग्जांपल दोगे on we will try to understand it, ठीक है, कि क्या हो रहा है एग्जैक्टली। सो यहां पे देखो क्या होगा, दो एग्जांपल मैं दूंगा, दोनों में आपको आइडेंटिफाई करना है कि मैंने किसके बारे में बात किया है। पहला एग्जांपल ध्यान से सुनना, मेरे को खरीदना है कल, again I am telling you, last वाला ही एग्जांपल ले रहा हूं, बट अब मैं उसको थोड़ा थियोरेटिकली यूज करना चाहूंगा। देखो जानवी बोल रही है माई जीजू made a gain of 10,000 just in few seconds yesterday. It actually works. कल तो सच्ची बोलूंगा मैंने भी बहुत कमाया, 11 से 1 मैं पूरा फोकस था, मार्केट के ऊपर पूरा फोकस था, छाप लिया। तो ऐसे टाइम आएगा ना तो छाप लेने का। या तो देखो अभी जैसे कोई बड़ा मैक्रो इवेंट आ रहा होता है, मैक्रो इवेंट मतलब क्या होता है, से फॉर एग्जांपल जैसे जिस दिन जीएसटी लॉन्च हुआ था तो it was a India level macro event, या फिर कोई बड़े स्टेट का इलेक्शन का रिजल्ट आने वाला है, it is a India level macro event, या फिर finance minister is going to present the budget, it is a India level macro event. तो ऐसे इंडिया लेवल मैक्रो इवेंट पे हंड्रेड एंड ऐसे बहुत सारे एग्जांपल्स हैं। तो ऐसे इंडिया लेवल मैक्रो इवेंट पे गारंटीड मार्केट फ्लक्चुएट होता है। फ्लक्चुएट होता है मतलब वॉलेटाइल, ऊपर नीचे ऊपर नीचे, आपको कमाना ही कमाना है। मैंने क्या किया पता है क्या, मैंने कॉल ऑप्शन भी ले लिया, मैंने पुट ऑप्शन भी ले लिया, दोनों ले लिया मैंने। अब फ्लक्चुएशन है ना, तो जब मार्केट ऊपर गया तो मैंने कॉल ऑप्शन को बेच दिया, जब मार्केट नीचे आया तो मैंने मेरा पुट ऑप्शन को बेच दिया, छाप लिया। वापस से दोनों में मैंने प्रॉफिट कमा लिया, वापस से मैंने कॉल ऑप्शन लिया, पुट ऑप्शन लिया, वापस से मार्केट ऊपर नीचे गया। बट I was discipline, मैंने ज्यादा, अ, बोलते हैं ना ग्रीड नहीं रखा। मैंने बोला कि भाई हजार दो हजार रुपए ज्यादा नहीं, यस दो हजार रुपए जैसे ही मैंने देखा मेरा प्रॉफिट है, छाप लिया मैंने, खत्म, no tension. So that's how I made a good amount of money yesterday, which, uh, you can also make it. Sir, what was your net gain? कल का मुझे याद नहीं है सच तो, but, but I made decent amount of money.
Would be in the range of 15 to 20 K, 15 से 20 हजार, बहुत ज्यादा नहीं, और बहुत ज्यादा मैं उससे लोभ भी नहीं रखता हूं, ग्रीड भी नहीं रखता हूं, उतना कमा लिया। बट वो कैसे करना है सर, तो आओ आओ बताता हूं, बताता हूं। सो ऑप्शंस मार्केट का अपना पहला एग्जांपल है कल वाला ही, रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड। सबसे पहला क्वेश्चन मैं आपको पूछना चाहूंगा, या इन शॉर्ट आज के बाद सबसे पहला क्वेश्चन जब भी आप ऑप्शंस का ट्रेडिंग करोगे तो आप क्वेश्चन पूछोगे, रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड का अगर मैंने एग्जांपल लिया है या निफ्टी का एग्जांपल लिया है, जैसे अभी अडानी है, अडानी ने अपना FPO follow on public offer cancel कर दिया, उसकी वजह से आज उसके शेयर मार्केट के प्राइस के ऊपर क्या इंपैक्ट आएगा, द प्राइसेस में फॉल डाउन, या गुडविल की वजह से द प्राइसेस में फॉल अप, वो अपने को गो अप, वो अपने को रिसर्च करना पड़ेगा, सीधी सी बात है। बट कहने का मतलब क्या है पता है क्या, in such scenarios you should know where the market is going to go. So अब मेरे को बताओ, आज से फॉर एग्जांपल है फर्स्ट ऑफ जैन, आज है फर्स्ट ऑफ जैन, क्या लग रहा है आपको, मार्केट ऊपर जाने वाला है या नीचे जाने वाला है? मार्केट नहीं, सॉरी, अपन लोग रिलायंस की बात कर रहे हैं। क्यों रिलायंस? क्योंकि रिलायंस एक ऐसा शेयर है जो सबको पता है। तो अभी फिलहाल अपन जनरल जनता को पढ़ा रहे हैं, तो जो सबको शेयर पता है उसी को यूज करते हैं। तो रिलायंस is a share जो सब लोग को पता है, ठीक है। मेरे, मेरा, मेरा फेवरेट शेयर है अडानी। क्यों? क्योंकि इतना वॉलेटिलिटी है ना, तो मुझे वॉलेटिलिटी में मजा आता है। ऑप्शंस में आदमी तभी कमा सकता है जब वो पर्टिकुलर शेयर में या वो पर्टिकुलर इंडेक्स में वॉलेटिलिटी हो, वरना आदमी ऑप्शंस में बोर हो जाएगा। तो वॉलेटिलिटी वाला लेना है तो चलो अडानी लेते हैं, मजेदार है, मजेदार। चलो अब आप मेरे को बताओ, आप आज फर्स्ट ऑफ जैन पे खड़े हो, ठीक है, अपन लोग सब लोग साथ में ट्रेडिंग मार रहे हैं, क्या लग रहा है अडानी का शेयर ओवर अ पीरियड ऑफ से वन मंथ ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा, क्या लग रहा है? Is this the right time to invest in Adani group? एक दिन दे दे, मेरा रिसर्च चालू है, बताता हूं तेरे को। हाँ मुझे बताओ भाई, चलो अडानी क्या लग रहा है, ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा शेयर प्राइस से? अभी मैं आपको चलो थोड़ा उसके बारे में एक सिनारियो देता हूं, सुनो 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 सुनो, मैं बता दूं, मैं बताता हूं, ऐसे नहीं, ऐसे हवा में बात नहीं करेंगे। समझो अडानी है और, अ, आज से तीन दिन पहले हाइडनबर्ग रिसर्च फर्म ने बोला कि Adani shares are manipulated, Adani में जो सीएज है जिसने ऑडिट रिपोर्ट साइन किया है वो यंग सीएज है, उन लोगों को इतना नॉलेज नहीं है, इतना बड़ा कंपनी है उसको वो लोग ने साइन कर दिया है। अडानी का जो भी ओवरऑल, अ, मार्केट सिनेरियो है that is not good, that is not positive. तो ऐसा हाइडनबर्ग रिसर्च फर्म ने बोला, तो तीन दिन पहले बोला, तो, तो तीन दिन से अडानी का शेयर डाउन डाउन डाउन।
अब सुनो, कल रात को, कल रात को Gautam Adani, Gautam S Adani, who is the promoter of the company, he came and did a press conference and उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में छाती ठोक के बोला कि बॉस मेरा शेयर एकदम परफेक्ट है, आप लोग को जो ड्यू डिलीजेंस करना है मेरी कंपनी का कर लो बिंदास, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, एकदम परफेक्ट है। और उसी दिन रात को उन्होंने एक नया ट्वीट डाला कि इजराइल के साथ हम लोग ने एक, अ, बहुत अच्छा स्ट्रेटेजिक अलायंस किया है। ये कल रात को मिस्टर गौतम एस अडानी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस पे आके बोला कि हाइडेनबर्ग रिसर्च फ्रॉड है, उसने जानबूझ के ऐसा सब किया है, हम लोग का कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, हम लोग सब एकदम परफेक्ट है, चाहिए तो ड्यू डिलीजेंस करवा लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। एंड इजराइल के साथ हमारा एक नया स्ट्रेटेजिक अलायंस पैक्ट हुआ है। अब आप मेरे को बताओ, आज है फर्स्ट ऑफ जैन, कल था thirty first of December, thirty first December को रात को आठ बजे अडानी जी आए और अडानी जी ने ये स्टेटमेंट दिया। अब आपको क्या लग रहा है अडानी का शेयर का क्या पोजीशन होगा, वो शेयर का प्राइस बढ़ेगा या कम होगा? सोच समझ के जवाब देना। क्या बात है, जूही एंड जानवी दोनों ने एक टाइम पे आंसर दिया, सेम आंसर दिया, ऊपर जाएगा। अभी इसे सुनो, ऐसा ये तुम लोग क्या वर्ड्स यूज कर रहे हो यार, ए भाई मेरे को, मैं तुम लोग को नहीं पढ़ा सकता, सॉरी सॉरी सॉरी, ए भाई तुम लोग जाओ भाई, तुम लोग किसी और के पास से पढ़ो, मेरे ये लोग यार मेरे स्टूडेंट नहीं है ये लोग। ये लोग क्या वर्ड्स यूज कर रहे हैं, लिख रहे हैं प्राइस will rise, ऊपर जाएगा, बढ़ेगा। अरे ये सब क्या वर्ड यूज कर रहे हो? लास्ट टाइम तुम्हारे को सिखाया तो था तेजी, you have to use the word तेजी। क्या तुम लोग अंग्रेज की औलाद हो क्या यहाँ पे कोई? ओ भाई तेजी वर्ड यूज करना है, तेजी। क्या ये सब प्राइस will rise, ऊपर जाएगा, बढ़ेगा, ये क्या वर्ड्स है? तुम लोग मार्केट में खेल रहे हो यार, कम ऑन, जैसा देश वैसा भेस। सो अडानी का शेयर का क्या होने वाला है तो बोलो मत प्राइस will rise, वो सब मैं थियोरेटिकली लिखवा दूँगा। आईसीएआई के बुकवर्म्स, खाली वो मॉड्यूल और पीएम को चाटने वालों, थोड़ा प्रैक्टिकल लॉजिकल वर्ल्ड में आओ। हाँ, क्या होने वाला है? तेजी, तेजी। तो यहाँ पे अडानी पे क्या होने वाला है? तेजी होने वाली है, तेजी। तो वर्ड प्राइस will increase लिखने का नहीं आज के बाद, क्या लिखने का? तेजी, समझे क्या? और, और जब आपको लिखना हो प्राइस will decrease, तो प्राइस will decrease मत लिखना मेरे सामने, क्या लिखोगे? मंदी। क्या लिखोगे? मंदी। तेजी है, मंदी है, समझे क्या? ये हुई ना बात, बोले तो झकास, सबका एक साथ लाइन में आ गया, तेजी तेजी तेजी। मतलब मन कर रहा है मेरा फोटो ले लूं, मन कर रहा है मेरा फोटो ले लूं। आह, कोई कोई स्क्रीनशॉट लेके भेज दो तो क्या वर्ड यूज करेंगे आज के बाद अपन? तेजी मंदी, तेजी मंदी। No price will increase, price will decrease. Boss जहाँ से स्टॉक मार्केट आया है उसके रूट से समझना है और उसके रूट्स में उसकी भाषा में बात करना है अपने को।
है कि नहीं, है कि नहीं? सही बोले सर, सही बोले, एकदम सही बोले। चलो अब आ जाओ, अब तुम लोग समझ गए हो वर्ड्स क्या यूज करने हैं, बहुत बढ़िया। मुझे लगा वही डायरेक्टली यूज करोगे, लास्ट टाइम अपना बात तो हुआ था तेजी मंदी, नहीं हुआ था क्या? देखो तो जरा, देखो तो, देखो तो, देखो तो, देखो तो, देखो तो, देखो तो, मैंने यूज किया था, मुझे याद है, मैं भूलता नहीं हूं कुछ भी। ये देखो, ये तो वर्ड यूज किया था मंदी, ये तो वर्ड यूज किया था तेजी, सब यूज किया है, तेजी लिखा नहीं है शायद, मंदी लिखा है, ठीक है। ये, ये देखिए नहीं हुआ बोल रही है, ये लिखा तो है मैंने इधर पे, ये देख मंदी बैर लिखा है, लिखा है, सब किया है यार, ऐसा मत करो। हम्म, चलो आ जाओ वापस से मुद्दे पे आ जाओ, वापस से मुद्दे पे आ जाओ। अब तीन दिन पहले हाइडेनबर्ग रिसर्च ने बोला कि ये कंपनी फ्रॉड है। कल रात को अडानी जी आए, अडानी जी ने बहुत अच्छा कॉन्फ्रेंस दिया, बोला कि बिंदास, मेरा छाती ठोक के बोलता हूं, मेरी कंपनी का ड्यू डिलिजेंस करो, सब सही है। हम लोग ने इसराइल के साथ स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप किया है। अब आप आ, कल रात को ये बोला था, आज एक तारीख है, आज के सुबह के नौ बजे है, अडानी के लिए आपको क्या लग रहा है, क्या होने वाला है? आप लोग सब लोग ने एकदम सही जवाब दिया है, तेजी आने वाली है। क्या आने वाली है? तेजी आने वाली है। कहना इसे तेजी आने वाली है मतलब the price will increase. तो अगर प्राइस इंक्रीज होने वाला है, अगर प्राइस इंक्रीज होने वाला है तो कहना है इससे आज का जो प्राइस है उसके ऊपर मैं मेरा जो ये है ऑप्शन है उसको फ्रीज कर दूं, ठीक है। तो अपना लास्ट टाइम का एग्जांपल मैं कंटिन्यू कर रहा हूं। बात हुआ था रुपीज सेवन हंड्रेड का प्राइस चल रहा था, करेक्ट। कहना इससे मेरे को लग रहा है ये सेवन हंड्रेड का seven fifty, seven hundred, eight hundred, eight fifty हो जाएगा। तो मैं आज का आज ही इसको फ्रीज करना चाहता हूं, मैं आज का आज ही इसको फ्रीज करना चाहता हूं। तो मैं आज का आज ही इसको फ्रीज कैसे कर सकता हूं? राइट टू बाय लेकर। क्या राइट टू बाय लूंगा? मैं बोल दूंगा भाई सात सौ रुपए में मैं ये शेयर बाय करूंगा, मैं ये शेयर बाय कर लूंगा सात सौ रुपए में। सो मैं क्या कर रहा हूं, राइट टू बाय को फ्रीज कर रहा हूं। तो जब मैं तेजी एक्सपेक्ट कर रहा हूं, मैं क्या करूंगा, राइट टू बाय। और इस राइट टू बाय को अपन लोग ने कल नाम दिया था, क्या बोलते हैं इसको बेटा? इसको बोलते हैं कॉल ऑप्शन। इसको बोलते हैं कॉल ऑप्शन। अभी अंडरस्टैंडिंग? अब राइट टू बाय सात सौ रुपए में, इसका मतलब मैं क्या एक्चुअली शेयर बाय करूंगा क्या? मैं इसका एक्चुअली शेयर बाय करूंगा क्या? मैं क्या करूंगा, पे प्रीमियम पे करूंगा। मैं क्या करूंगा, प्रीमियम पे करूंगा। तो जो भी प्रीमियम चल रहा होगा, तो जो भी प्रीमियम चल रहा होगा, that premium I going to pay on this seven hundred से रुपीज फिफ्टी का प्रीमियम पे कर रहा हूं मैं। क्यों फिफ्टी का प्रीमियम पे कर रहा हूं? इस राइट टू बाय को फ्रीज करने के लिए। क्यों फिफ्टी का प्रीमियम पे कर रहा हूं? क्या मजा आता है पैसा देने में? नहीं। मैं क्यों ये फिफ्टी का प्रीमियम पे कर रहा हूं? राइट टू बाय फ्रीज हो गया सात सौ रुपए पे।
समझे क्या एवरीबॉडी? ये पचास रुपया क्या है? प्रीमियम। ये पचास रुपया क्या है? प्रीमियम। क्यों दिया ये प्रीमियम? क्यों दिया premium? Right to buy 700 पे फ्रीज करने के लिए। ये जो राइट टू बाय 700 पे फ्रीज करने के लिए दिया है, ये जो 700 है, इसको कहते हैं एक्सरसाइज प्राइस, या इसको प्यार से कहते हैं स्ट्राइक प्राइस। तुम लोग एक वर्ड भी लिखोगे ना, उधर आके सीधा हाथ पे ऐसा टप करके मिलेगा, कुछ नहीं लिखना है। प्लीज फोकस करो ना। अभी अपन लोग बेस ले डाउन कर रहे हैं, मतलब मेरा आने वाला आधा घंटा ही इंपॉर्टेंट है, उसके बाद वापस से मैं ये बेसिक चीजें नहीं पढ़ाने वाला। और बेसिक्स क्लियर हो गया ना, एडवांस तुम खुद कर पाओगे, मजाक नहीं कर रहा हूं, ठीक है। तो प्लीज इधर फोकस करो। स्ट्राइक प्राइस या एक्सरसाइज प्राइस, 700 का स्ट्राइक प्राइस है, एक्सरसाइज प्राइस है अपना बॉस, समझ रहे हो। मैं ये प्रीमियम पचास रुपए का पे कर रहा हूं, क्यों? मेरे पास राइट टू बाय फ्रीज हो गया है, कितने का? सात सौ, सात सौ रुपए पे। Are we clear everybody? अरे बोलो बोलो, टेल टेल, यस। अब एक लास्ट चीज जो मुझे बतानी है, ये तो लास्ट टाइम मैंने आप लोगों को बता दिया था। अब जब मार्केट जाएगा, समझो मार्केट जाएगा रुपीज एट फिफ्टी, तो क्या होगा? जब अब मार्केट गया एट फिफ्टी तो क्या होगा? क्या चेंज होगा? मार्केट हो गया ये सात सौ पे मैंने राइट टू बाय पे फ्रीज किया है। अब market price on fifth of Jan, हमारे अडानी जी ने इतना पॉजिटिव न्यूज दिया कि मार्केट चले गया एट फिफ्टी पे और मार्केट प्राइस हो गया एट फिफ्टी। क्या होगा अब? हाँ आरती यादव सही पकड़े हैं, प्रीमियम इंक्रीज हो जाएगा। एवरीबॉडी, सब लोग आंसर दो यार, सब लोग आंसर दो, क्या हो जाएगा? प्रीमियम में तेजी होगी, एब्सोल्युटली करेक्ट, प्रीमियम इंक्रीज हो जाएगा, प्रीमियम में तेजी होगी। तो पचास रुपए का लिया था, अब से फॉर एग्जांपल मेरा प्रीमियम हो जाता है डेढ़ सौ रुपया, दो सौ रुपया, जो भी है, उसको मैं फिर सेल कर दूंगा। Are we clear everybody? बोलो बोलो, टेल टेल, यस और no? The answer is absolutely done. समझ में आ गया आपको सब लोग को क्या हो रहा है? समझ में आ गया आप लोगों को सब लोगों को क्या हो रहा है? सपोज, सपोज सात सौ पे मैंने राइट टू बाय का कॉल ऑप्शन फ्रीज किया, बट, बट, बट अडानी जी आए, रात को भाषण दिया, सुबह नौ बजे, सुबह नौ बजे और एक रिपोर्ट आ गया जहां पे बोला कि all the reports given by Mister Adani, the press conference is fake, is fake, is fake. तो ये सात सौ का हो गया पांच सौ रुपया।
मेरा प्रीमियम का क्या हालत हो जाएगा? मेरे प्रीमियम का हालत हो जाएगा ज्यादा से ज्यादा। देखो मैंने पचास रुपया दिया था, हो हो के हो हो के वो गिर गिर के क्या हो जाएगा? जीरो। क्या हो जाएगा वो? ज्यादा से ज्यादा जीरो। समझ रहे हो क्या तुम लोग? समझ रहे हो क्या मेरा भाई? क्या होगा वर्स्ट सिचुएशन में? समझो सात सौ का छह सौ अस्सी हुआ, चलो दो दो ऑप्शन लेते हैं। समझो छा-, सात सौ का छह सौ अस्सी हुआ तो मेरा प्रीमियम शायद इस लेवल पे हो जाएगा तीस रुपया, तो मैं पचास रुपए का लिया था, तीस रुपए में बेच दूंगा, तो बीस रुपए का लॉस। पांच सौ रुपया हो गया समझो सात सौ के जगह पे, तो प्रीमियम ज्यादा से ज्यादा कितना हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। अभी अंडरस्टैंडिंग तो भी चलेगा भाई, क्या होगा? मेरा लॉस पचास रुपया पर शेयर। समझे? एकदम वर्स्ट सिचुएशन, एकदम वर्स्ट सिचुएशन क्या हो जाएगा? जीरो। मतलब तुम लोग ने एक चीज नोट की, तुम लोग ने एक चीज नोट की, क्या चीज नोट की? चलो मुझे बताओ क्या चीज नोट की, क्या क्या नोट किया, चलो बोलो, बोलते जाओ। एक चीज नोट की, एक मेन चीज नोट की तुम लोग ने? नहीं, नहीं, नहीं नोट की तुम लोग। एक मेन चीज नोट करके मुझे बता दो, बस मेरा दिल खुश हो जाएगा। तो कम ऑन, एक मेन चीज नोट की तुम लोग ने, तो मेरा ज्यादा ज्यादा लॉस क्या ही हो जाएगा, पचास का वो जीरो हो जाएगा। बट एक, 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 एक चीज नोट की तुम लोग ने, क्या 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 बात है Juhi, you are almost there. थोड़ा इस सेंटेंस को कंप्लीट कर दे, थोड़ा इस सेंटेंस को कंप्लीट कर दे। Padmavati, you are almost there, थोड़ा इस सेंटेंस को कंप्लीट कर दे। केलैक, you are almost there, थोड़ा इस सेंटेंस को कंप्लीट कर दे। Praveen Tripathi, you are almost there, थोड़ा इस सेंटेंस को कंप्लीट कर दे। गूगल ड्राइव वाले वेट कर रहे हैं, ऐसे क्या सेंटेंस को कंप्लीट कर दे, वो तो बोलो, बोल रहा हूं यार। Fari, Fari, you are almost there, Fari, just इस, इस सेंटेंस को कंप्लीट कर दे। चंदन गुप्ता ने इस सेंटेंस को कंप्लीट कर दिया है। प्रॉफिट इसमें अनलिमिटेड है, but loss is limited to the premium amount. भाई सब लोग ने आंसर क्या दिया था पता है क्या? वो वाला आंसर क्या दिया था? सब लोग ने बोला sir max loss is the premium. एकदम सही, एकदम सही, ना बोल ही नहीं रहा हूं, max loss is the premium paid, but profit तो अनलिमिटेड है ना भाई। भाई ये क्या बोलते हैं, प्रॉफिट तो अनलिमिटेड है ना, प्रॉफिट को तो देखो भाई। मेरा यहाँ पे यही साढ़े आठ सौ का जब हुआ तो मेरा प्रीमियम वन फिफ्टी हो जाएगा। यही अगर वन एट फाइव जीरो हो गया ना, अडानी जी आ गए और धूम मचा दी, मतलब कॉन्फ्रेंस पे कॉन्फ्रेंस, आ प्रॉफिट पे प्रॉफिट, अलायंस पे अलायंस, तो ये साढ़े आठ सौ छोड़ो, साढ़े आठ हजार भी हो सकता है। और जितना वो बढ़ते जाएगा उतना मेरा प्रीमियम बढ़ते जाएगा। प्रॉफिट छप्पर फाड़, लॉस खाली प्रीमियम अमाउंट। है कि नहीं ये मस्त चीज यार? <laughs> समझे? करेक्ट, प्रॉफिट अनलिमिटेड।
Profit unlimited but loss limited to the amount of premium paid. Logically समझ रहे हो? लॉजिकली समझ रहे हो क्या बोल रहा हूं मैं? ये एवरीबॉडी बोलो ना यार। Yes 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 guys, perfect. Yes Arvind, profit unlimited, max loss will be premium only. जय बात। तृप्ति सही बोले, सैफ, पद्मावती, केलैक, जानवी, मीनल, सब, चंदन, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, आरती एक्सेलेंट गाइस, काजल एक्सेलेंट, समझी गुडू। अब एक लास्ट चीज मुझे बतानी है, तुम जीत गए हो, तुम ऑप्शंस को जीत गए हो। अब तुम अगर सिस्टमैटिकली ध्यान से ऑप्शंस ट्रेडिंग करोगे ना, मैं गारंटी के साथ बोलता हूं तुम कमाओगे, तुम कमाओगे। बट अभी मत करना, it's, it's a addiction and थोड़ा वेस्ट ऑफ टाइम भी है आप लोगों के लिए, because for you priorities obviously you know what it is, exams clear करना, उसके बाद करना ना, कौन ना बोल रहा है। और ये एडिक्शन की वजह से बहुत सारी कंपनीज का है ना रूल होता है और वो साइन करवाते हैं, you are not allowed to trade in share market which includes futures and options. <laughs> तो ऐसा सीन है। अभी जैसे मैंने जेपी मॉर्गन ज्वाइन किया था तो मैं मेरे अकाउंट से ट्रेड ही नहीं कर सकता था, मैं मेरे अकाउंट से, मेरे फैमिली वालों के अकाउंट से ट्रेड नहीं करता था, फिर मैं मेरे फ्रेंड्स के अकाउंट से ट्रेड करता था, क्योंकि उनको पता है कि ये चीज ही ऐसी है। चलो एनीवेज, अब एक लास्ट चीज, अब एक लास्ट चीज, ये जो प्रीमियम मैं दे रहा हूं ना, ये जो प्रीमियम मैं दे रहा हूं ना, वो किसको दे रहा हूं पता है क्या? उसको कहते हैं ऑप्शन सेलर। मैं कौन हूं? ऑप्शन बायर हूं। मैंने तो ऑप्शन बाय किया ना, right to buy, right to sell, इसका ऑपोजिट राइट टू सेल होता है ना, वो भी अपन लोग ने देखा था, उसका भी एग्जांपल दूंगा, don't worry. But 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 जो प्रीमियम मेरे को, जो मेरे को बेच रहा है उसको कहते हैं ऑप्शन सेलर। तो ऑप्शन सेलर को कब फायदा होगा? जब मेरे को लग रहा है कि मार्केट ऊपर, अडानी ऊपर जाएगा, बट अगर ये 700 का 500 हो गया तो इन that case मेरा प्रीमियम कम होते जाएगा, मेरे को लॉस होते जाएगा, जितना मेरे को लॉस होगा उसको उतना प्रॉफिट होगा, बट उसका profit will be maximum to the extent of premium, but उसका लॉस will be unlimited. समझ गुरु? फरीन पूछ रही है एफआ क्यू, मतलब वो ट्रेडिंग के लिए पूछ रही थी ना, इसीलिए सब कंपनीज को पता है कि अगर तुम लोग को ट्रेडिंग करना अलाउ किया तो तुम लोग तो यार इसके एडिक्शन हो जाओगे और तुम लोग ऑफिस के काम को छोड़ के स्टॉक मार्केट का ट्रेडिंग चालू कर दोगे, तो वो फिर बाद में काम अफेक्ट हो जाएगा ना उसके, इसके लिए वो लोग मना कर देते हैं।
बिग फोर्स में भी होता है। बिग फोर्स में तो और एक भी रीजन होता है क्योंकि आप कोई लिस्टेड कंपनी का स्टैट ऑडिट कर रहे हो तो उसका तो इनसाइडर ट्रेडिंग है आपके पास, इनसाइडर न्यूज है आपके पास, और आप उसी से ट्रेडिंग करोगे तो ये तो गलत हो जाएगा ना। बस। बस। अरे भाई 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 भाई, ये, ये इधर इधर समझे क्या, समझे क्या, क्या समझे, क्या समझे? ऑप्शन किससे बाय कर रहे हो आप? ऑप्शन बायर हो, सामने वाला कौन है? Option seller. ऑप्शन सेलर का maximum profit to the extent of premium, maximum loss unlimited. You are option buyer. ये सब ये किसके लिए? ऑप्शन बायर के लिए ये है, for option buyer, for option buyer. आप कौन हो? ऑप्शन बायर हो। बट सामने आपको जिसने बेचा है ना वो 50 के प्रीमियम पे, वो कौन है? ऑप्शन सेलर। और इसके लिए क्या होता है? प्रॉफिट लिमिटेड। अच्छा, इसमें loss limited to the amount of premium paid, profit limited to the amount of premium received and loss unlimited, loss unlimited. Option sellers को है ना कॉन्ट्रेरियन बोलते हैं, because आप जो सोच रहे हो एग्जैक्टली वो उसका ऑपोजिट सोच रहा है। वो तब भी कमाएगा जब आपका लॉस होगा, मतलब आप जो सोच रहे हो उसका ऑपोजिट सोचेगा वो, तब भी वो कमाएगा ना। तो ऐसा उसको कॉन्ट्रेरियन बोलते हैं। अभी क्लियर एवरीबॉडी? समझ में आया आप लोग सब लोग को क्या चल रहा है? अब मैं, अब मैं, अब मैं सुनो, अब मैं पुट ऑप्शन का बात करूंगा with same example, but answer आप लोग देते जाओगे। अब समझो मैं अडानी है, ये अडानी है, रुपीज सेवन हंड्रेड है, चल रहा है। मेरे फ्रेंड का फोन आया हिंडनबर्ग रिसर्च के रिपोर्ट के तीन दिन पहले, मेरे फ्रेंड का फोन आया और बोलता है तेरे को पता है हम लोग एक रिसर्च कर रहे हैं और रिसर्च में बहुत सारा फ्रॉड निकल रहा है अडानी का, भाई डूबने वाला है, अडानी डूबने वाला है। अपने को तीन दिन पहले ये न्यूज आ गया, अपने को एक तारीख को फर्स्ट जैन को ये न्यूज आ गया। आप क्या करोगे बोलो? बिल्कुल दुनिया का दस्तूर है, किसी का फायदा तो किसी का नुकसान। सही बोला अरविंद। मुझे बताओ, मुझे बताओ, अगर आपके पास न्यूज आ गया है फर्स्ट, आपके पास थर्टी फर्स्ट दिसंबर को रात को आपके फ्रेंड का फोन आया, तेरे को पता है मैं ना हिंडनबर्ग रिसर्च का ऑडिट रिपोर्टर हूँ, मैं हिंडनबर्ग रिसर्च में काम कर रहा हूँ भाई, अडानी के ऊपर बहुत भारी नेगेटिव न्यूज है भाई, और वो आपको न्यूज आ गया थर्टी फर्स्ट ऑफ दिसंबर को। फर्स्ट जैन को आप क्या करोगे? फर्स्ट जैन को आप क्या करोगे? कहना इससे आप ले लोगे पुट ऑप्शन। सर ये पुट ऑप्शन क्या होता है? पुट ऑप्शन का मतलब मंदी। पुट ऑप्शन का मतलब आप क्या चाहते हो? मंदी, मतलब राइट टू सेल। किस पे फ्रीज करना चाहते हो आप राइट टू सेल? से 700 पे आप चाहते हो राइट टू सेल आपका फ्रीज हो जाए। इस 700 को जो राइट टू सेल को फ्रीज कर रहा है, इफ को क्या कहते हैं? ये जो राइट टू सेल 700 को मैंने फ्रीज कर दिया, इस इफ को, इफ को क्या कहते हैं? बोलो, इफ को क्या कहते हैं? ये 700 रुपए को क्या कहते हैं? करेक्ट, सही बोले सैफ भाई। इस इफ को कहते हैं एक्सरसाइज प्राइस या स्ट्राइक प्राइस। ए समझे क्या? जिस भाव पे मैंने उसको फ्रीज कर दिया, ले फ्रीज कर दिया। अब मार्केट में न्यूज आ गया, शेयर्स ऑफ अडानी, मार्केट में न्यूज आ गया, अडानी फेक है, अडानी ये है वो है, और ये शेयर 700 से हो गया 500 रुपए का। आपने जब राइट टू सेल खरीदा था, ये थोड़ा लोगों को अखरता है, चुभता है कि सर राइट टू सेल खरीद कैसे सकते हैं? आप राइट टू सेल एक डेरिवेटिव ऑप्शन को खरीद रहे हो प्रीमियम पे करके। भाई आपने मार्केट को, स्टॉक मार्केट को आपने क्या बोला? आपने जाके बोला भाई 700 रुपए में मेरा ये राइट फ्रीज कर दे कि मार्केट कोई भी रेट पे चले, मेरे पास 700 रुपए में बेचने का राइट होना चाहिए। यस, मेरे पास 700 रुपए में बेचने का राइट होना चाहिए। तो भाई उसके लिए तुझे प्रीमियम पे करना पड़ेगा ना भाई। हाँ तो भरूँगा ना, किसने मना किया? मैंने 50 रुपए का प्रीमियम पे किया, मार्केट टूट गया, प्रीमियम बढ़ जाएगा, 200 रुपया हो जाएगा। इस प्रीमियम को बेच के से मैं 150 रुपया का नेट कमा लूँगा। अभी अंडरस्टैंडिंग? तो प्रीमियम को मैं सेल करूँगा, वो राइट टू सेल को बाय किया है, वो राइट टू सेल को मैं सेल करूँगा। ऑप्शंस मैं बाय कर रहा हूँ, समझो तुम लोग, समझ रहे हो, समझ रहे हो, समझ रहे हो?
Clear everybody? Again मैंने यहां क्या किया है, put option, right to sell का पुट ऑप्शन खरीदा है। I am the option buyer, सामने वाला ऑप्शन सेलर। मेरा प्रीमियम का लॉस मैक्सिमम, उसका प्रीमियम का प्रॉफिट मैक्सिमम, बाकी सब चीजें एज इट इज। यस, तो when you are buying put, same जैसे आप बाय कॉल करते हो वैसे ही पुट को भी आप बाय करते हो। क्या करते हो, पुट को भी आप बाय करते हो, बट आपके पास खाली एक राइट टू सेल होता है। ये सात सौ रुपए पे राइट टू सेल है, मार्केट हो गया पांच सौ, तो आपके पास राइट टू सेल है पांच, सात सौ का, मार्केट तो पांच सौ में चल रहा है, तो पांच सौ में बाय करो, सात सौ में सेल करो, दो सौ रुपए का फायदा। बट ये प्योरली बाइंग एंड सेलिंग नहीं होता है, ये जो डिफरेंस है वो रिफ्लेक्ट होता है प्रीमियम है। ये प्योरली बाइंग सेलिंग नहीं होता है, ये कहां पे रिफ्लेक्ट होता है, प्रीमियम में रिफ्लेक्ट होता है। समझे क्या एवरीबॉडी? फरी, फरी समझी फरी? ये तेरा बाइंग एंड सेलिंग रियल में तो नहीं हुआ, क्योंकि तूने रियल में कोई अडानी का शेयर खरीदा है बेचा नहीं, बट समझ गया तेरे को क्या पांच सौ में मैं खरीद, भाई सात सौ में बेचने का मेरे पास राइट टू सेल है, मार्केट पांच सौ में हो गया तो दो सौ रुपया प्रॉफिट प्रीमियम में रिफ्लेक्ट हो जाएगा। एवरीबॉडी क्लियर? सबका आंसर आ रहा है। वंशिका सो गई वापस से, तू कहां गई? गुड मॉर्निंग बोल के सो गई तू, ऐफा कैफे चलेगा दीदी। चलो अभी क्लियर एवरीबॉडी? है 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 ओके, है है है, जवाब देती रहे तो पता चलेगा। गुड। अच्छा मुझे अभी आप लोग सब लोग बताओ क्लियर है? वीना, वीना किधर है? वीना किधर है? वीना भी स्टार्टिंग में जवाब देके निकल गई। Parmi is back, very good Parmi, answer आपता रहे हो पारमी बेन। चलो क्लियर हो गया सब लोग को। ऑप्शंस में तुम लोग अभी चैंपियन हो गए हो भाई, ऑप्शंस में तुम लोग अभी चैंपियन हो गए हो। विशाल शर्मा welcome, बहुत बढ़िया। चलो अब, चलो अब तुम्हारे को मेरी जरूरत ही नहीं है भाई। चलो, अब मैं स्टार्ट करता हूं। हाँ अब देखो मीनल का एक अच्छा क्वेश्चन है, सर प्राइस कम हुआ तो भी प्रीमियम बढ़ेगा। यस, पुट ऑप्शन में, पुट ऑप्शन में अगर प्राइस कम हुआ तो भी प्रीमियम बढ़ेगा, तो ही प्रीमियम बढ़ेगा। पुट ऑप्शन में प्राइस कम हुआ तो ही प्रीमियम बढ़ेगा। जी हाँ। <laughs> समझ रहे मीनल जी? कॉल ऑप्शन का अलग है, पुट ऑप्शन अलग है, मैंने आप लोगों को बताया हुआ है। कॉल ऑप्शन को लास्ट टाइम ट्रेडिंग किया था तो कॉल ऑप्शन अलग है, पुट ऑप्शन अलग है। कॉल ऑप्शन में जब उस पर्टिकुलर शेयर का इंडेक्स का प्राइस बढ़ेगा तो प्रीमियम बढ़ेगा। पुट ऑप्शन में जब उसका प्राइस कम होगा तो प्रीमियम बढ़ेगा, जब उसका प्राइस बढ़ेगा तो प्रीमियम कम होगा, and vice versa in call option. वाह सर क्या कंफ्यूज किया है, समझे क्या तुम लोग? बस एकदम क्या बात कही है जानवी, एक number. Basically if the market acts as per our expectation premium shall rise, एकदम सही जवाब। वाह, धनंजय ने एक एनालिसिस करके बताया, मैं रीड करता हूं। सर अगर किसी ने कल अडानी एंटरटेनमेंट का पुट ऑप्शन लिया होता तो उसको 700% गेन होता, क्योंकि कल अडानी का शेयर बहुत, अडानी एंटरटेनमेंट का शेयर एंड एंटरप्राइजेस का शेयर बहुत गिर गया एंड उसको 80,000 का गेन हो जाता in just one day. Super. Profit unlimited कैसे होगा सर पुट ऑप्शन में? क्यों महिमा जी, यहाँ पे जितना तेरा ये प्राइस गिरते जाएगा उतना तेरा प्रॉफिट बढ़ते जाएगा। अब तू बोलेगी सर जीरो हो गया तो, तो भाई ठीक है, तो तू ऐसा बोल ले भाई जितना उसका वो है उतना। अब यार कोई जीरो ऐसे थोड़ी ना होता है यार महिमा, थोड़ा तो यार, थोड़ा तो अपन रीजनेबल रहना है। उस हिसाब से प्रॉफिट अनलिमिटेड तो कौन सा आ, तेरा 800 का शेयर एक्चुअली दो महीने में 8 लाख का हो जाएगा, 8000 का हो जाएगा। अनलिमिटेड एक बोलने की बात है, मतलब बेसिकली बहुत प्रॉफिट कमा सकते हैं, बट प्रीमियम का लॉस, लॉस मैक्सिमम उतना ही है। वैसा भावनाओं को समझ यार। अगर तुझे एकदम थियोरेटिकली जाना है तो हाँ, तेरा यहाँ पे पुट ऑप्शन में मैक्सिमम प्रॉफिट जितना ये मैक्सिमम गिर पाएगा उतना ही रहेगा। यही सुनना चाहती है तू? तृप्ति जैन बोल रही है sir call seller and put buyer तो सेम हो गए ना, दोनों अलग अलग मार्केट है। मैं इसीलिए स्टार्टिंग से बोल रहा हूं, इसीलिए कल मैंने बताया था दोनों अलग अलग मार्केट है। अभी मार्केट एक्चुअली खुल नहीं रहा है शायद, मैं दिखाता था वरना तुम्हारे को। मुझे लग रहा है मुझे वापस से इसको ये करना पड़ेगा।
हाँ हो गया, चलो। मार्केट दोनों अलग अलग है, प्लीज इस बात, दोनों पुट ऑप्शन और कॉल ऑप्शन का अलग अलग है। आजा भाई, ये रहा, देखो यहाँ पे दिख रहा है तुम लोग को, CE is call, PE is put. CE को वो लोग ने ग्रीन में रखा है, मतलब कॉल ऑप्शन वाला चाहता है मार्केट ऊपर जाए, पुट ऑप्शन मतलब वाला चाहता है मार्केट गिरे। और अगर मार्केट गिरा तो जैसा आपका एक्सपेक्टेशन है वैसा हुआ तो प्रीमियम बढ़ेगा, वरना प्रीमियम गिरेगा। ये एनालिसिस अभी अपन लोग लिख लेते हैं, आपको चाहिए हंड्रेड परसेंट, वो तो मैं लिखवाने वाला हूँ, बट उससे क्लैरिटी आ जाएगा। कॉल ऑप्शन अलग मार्केट है, पुट ऑप्शन अलग है। आपने कॉल बाय किया है, you are the call option buyer, call option seller सामने बैठा है, वो अलग है, वो प्रीमियम उसको मिल रहा है। पुट ऑप्शन जब आप बाय करोगे तो पुट ऑप्शन आपने बाय किया है, पुट ऑप्शन सेलर कोई और होगा। दोनों अलग अलग है, दोनों अलग अलग है, सेम नहीं है, समझो। अभी clear? Call option buyer is not equal to put option seller, कोई लेना देना ही नहीं है। पारमी जी, दोनों अलग अलग मार्केट्स है, again I am telling you, इसीलिए मार्केट दिखा रहा हूं। कॉल ऑप्शन आप बाय करते हो तो उसका प्रीमियम अलग है, तो उसका call option seller, call option buyer अलग। आप समझो, मैंने कॉल ऑप्शन बाय किया, कॉल ऑप्शन किसी ने सेल किया, उसका प्रीमियम अलग है। तूने या वापस से मैंने पुट ऑप्शन बाय किया, किसी ने पुट ऑप्शन सेल किया, उसका प्रीमियम अलग है। तो इफ प्रीमियम अलग है, दोनों का इधर यहाँ पे नंबरिंग अलग है, तो call option seller can how can become a put option buyer, कोई रिलेशन ही नहीं है। हटा सावन की घटा, समझे क्या? वैसा एक्सपायरी, एक्सपायरी आज क्या है? आज क्या है? आज थर्सडे है, आज थर्सडे है ना, देखो आज थर्सडे है, आज एक्सपायरी है। चलो I hope अब इतना जो इंफॉर्मेशन अपने पास आया है उसके बेसिस पे अपन लोग थोड़ा थ्योरी लिखेंगे तो और क्लैरिटी आ जाएगा। क्लैरिटी आई थिंक तुम लोग के आंसर से मुझे तो आ गया क्लैरिटी, के तुम लोग को क्लैरिटी आ गया, सो अब टेंशन की बात नहीं है, अब फटाफट हो जाएगा ये कॉल ऑप्शन। जो बेस ले डाउन करना था ना वो तुम लोग का सेट हो चुका है। चलो अब बेस के ऊपर आगे अपने को खेलना है, लेट द गेम बिगिन। आओ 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 आओ। यस वंशिका, सही लिखा है उसने, put buyer right to sell buy करता है, बिल्कुल।
चलो स्टार्ट करेंगे, लेट्स बिगिन। थोड़ा अभी डेफिनेशन के साथ समझाता हूं, कुछ समझेगा नहीं, अब, अब समझेगा, मतलब डायरेक्टली मैं डेफिनेशन के साथ समझाता तो नहीं समझता, अब समझ जाएगा। OPTIONS का मतलब क्या होता है? OPTIONS कॉन्ट्रैक्ट है बेसिकली। OPTIONS क्या है? डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट। OPTIONS क्या है? It is like, it is a derivative contract. It is a derivative contract. It is a derivative, मेरे साथ साथ लिखते जाओ, डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट बिटवीन, अच्छा एक लास्ट चीज, एक लास्ट चीज, मैं ये थ्योरी पे आऊं उसके पहले, उसके पहले लास्ट चीज, उसके पहले एक लास्ट चीज, ऑप्शन बायर, ऑप्शन बायर के पास है ना राइट टू बाय के पास क्या है? राइट टू बाय है। अब समझो मार्केट, उसने सोचा था 700 है, मार्केट हो गया 500, तो प्रीमियम हो जाएगा ज्यादा से ज्यादा गिर गिर के जीरो, कोई टेंशन नहीं है, बराबर है। अब, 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 अब समझो यहां पे 700 का आपने राइट टू बाय लिया था कॉल ऑप्शन, ये 700 के जगह पे हो गया, बढ़ते बढ़ते तेजी आई मार्केट में, तेजी आई और हो गया 1100। क्या हो गया? 1100। तो जो ऑप्शन बायर है जिसने राइट टू बाय फ्रीज किया था उसके तो मजे हो जाएंगे, वो तो अच्छा हो जाएगा उसके लिए तो, कि भाई सीधा प्रीमियम बढ़ जाएगा, बराबर 300-400 रुपए से उसका प्रीमियम बढ़ जाएगा, 700 रुपए की चीज 1100 की हो गई है, बराबर है। नाउ जब भी, भी मेरे को चाहिए ना, मैंने जो कॉल ऑप्शन बाय किया है मैं वो कॉल ऑप्शन सेल कर सकता हूं, समझ रहे हो? मेरे पास राइट है, मेरे पास राइट है, मेरे पास राइट है। अभी clear everybody? I have a right to buy, I have a right कि भाई मेरे को जब वो एक्सरसाइज करना है वो मैं एक्सरसाइज कर सकता हूं, सिंपल। तो अच्छा, हाँ, बट ये जो ऑप्शन सेलर है इसके पास राइट नहीं है, ये अंडर एन ऑब्लिगेशन है, ये अंडर एन ऑब्लिगेशन है। मेरे पास राइट है, जब मेरे को करना है एक्सरसाइज तो मैं करूँगा, नहीं करना है तो नहीं करूँगा, बट ये ऑब्लिगेशन में option seller is always under an obligation, उसको तो जैसा मैं बोलूँगा वैसा एक्सरसाइज करना ही पड़ेगा, सिंपल, समझे? So option seller is under an obligation, option buyer is having a right. ये वर्ड्स बहुत इंपॉर्टेंट है। मेरे को जब जिधर एक्सरसाइज करना है मैं करूँगा, नहीं तो खत्म। एक्सपायरी पे क्या होगा, वो एक्सपायरी पे ऑटोमेटिकली वो प्रीमियम ही जीरो हो जाएगा, गेम खत्म हो जाएगा। मेरे साथ कितनी बार हुआ ऐसा। चलो अब मैं लिखता हूँ, derivative contract between two parties under which, under which buyer of the option, कुछ भी हो सकता है, ये अपन कॉल भी बाय कर सकते हैं, पुट भी बाय कर सकते हैं। Buyer of the option, it can be a call और put, buys the right and not obligation, मतलब उसका कोई ऑब्लिगेशन नहीं है, उसका कोई ऑब्लिगेशन नहीं है टू बाय और सेल। ये थोड़ा थियोरेटिकल डेफिनेशन हो गया, बट मैंने बोला ना आज मैं आपको आईसीएआई के नजरिए से समझाऊँगा, तो लिखो भाई, टू बाय और sell a standardized, standardized quantity, जो भी आपके कॉन्ट्रैक्ट में होगा, 1000 जैसे अपने केस में था, ऑफ अ फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट। मैं बोला ना बहुत ज्यादा हाई फाई हो जाएगा, क्या करें, एट और before a predetermined date. ये सब का एक एक्सपायरी होगा भाई, प्री डिटरमाइंड डेट मतलब एक्सपायरी। मैं बोलूँगा मैंने है ना राइट टू बाय ले लिया, अडानी का 700 रुपए में राइट टू बाय ले लिया, अब जिंदगी में आज नहीं तो 10 साल बाद 700 का जब 800 होगा ना तब मैं उसको एक्सरसाइज करूँगा। ओ भाई अपने पिताजी का थोड़ी है ये सब। ये जो राइट टू बाय है इसका एक एक्सपायरी होता है कि ये जो हम आपको दे रहे हैं ना राइट टू बाय, सात सौ रुपए में दिया आपको राइट टू बाय, उसका प्रीमियम लिया है, उसका एक ड्यूरेशन होगा, से one month, fifteen days, two month, as the case में भी। समझे क्या? ए समझे क्या? वरना कभी ना कभी तो बढ़ने ही वाला है, कभी ना कभी तो गिरने ही वाला है, सीधी सी बात है वो तो। कोई भी दुनिया में आके प्रॉफिट कमा के जाएगा, बट वो पार्टिकुलर ड्यूरेशन के अंदर बढ़ेगा या नहीं, वो जिसने सही जज कर लिया वही सिकंदर है, वही सिकंदर है। करेक्ट। हाँ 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 हाँ, फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट तेरा अंडरलाइंग एसेट हुआ, करेक्ट फरी। वंशिका ने एक बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा है, तो सर उस पीरियड में कभी भी एक्सरसाइज कर सकते हैं ना? The answer is yes, उसको कहते हैं अमेरिकन ऑप्शन। और अगर कोई पर्टिकुलर डेट पे ही कर सकते हैं उसको कहते हैं यूरोपियन ऑप्शन। तो वो मैं बाद में बताऊंगा। फॉर now Vanshika जी मेरा आंसर है यस, कर सकते हो आप कभी भी, कभी भी आप कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं। ओके, कोई भी मोमेंट पे, कोई भी सेकंड पे आप कर सकते हो एक्सरसाइज बिंदास। एट और before a predetermined date at a price decided in advance. क्या बात है, क्या बात है, जिसको अपन कहते हैं एक्सरसाइज प्राइस या स्ट्राइक प्राइस। अब सुनो एक बात बोलूं, अब सुनो एक बात बोलूं, अब देखो, अब ये डेफिनेशन देख के तो कहीं पे भी प्रीमियम वर्ड आया ही नहीं। At a pre determined price मैं एक्सरसाइज करूंगा, मतलब मेरा राइट टू बाय पे जो फ्रीज किया था और मार्केट में जो भी फ्लक्चुएशन हुआ उसके बीच का मेरा प्रॉफिट है। बट एक्चुअली जब ट्रेडिंग करते हो तो होता किसमें, ये सब गेम होता किस पे है, प्रीमियम पे। इसके लिए लास्ट लेक्चर में ट्रेडिंग करवा के आपको बता दिया मैंने, ये हो रहा सब गेम पूरा प्रीमियम पे। ये जो एडजस्टमेंट है, ये जो प्राइस का डिफरेंस है, वो प्रीमियम में रिफ्लेक्ट होगा, वो प्रीमियम में रिफ्लेक्ट होगा। समझे क्या? वैसा प्लीज लिख लो, छापो डेफिनेशन।
Clear everyone? Lengthy definition तो नहीं, बट, uh, हाँ शायद मैंने पूरे पेज ले लिया इसलिए लेंदी लग रहा है, बट लॉजिकली देखो, अभी अगर इसको लॉजिकली कनेक्ट करोगे ना तो कितना इजी लगेगा। देखो, derivative contract between two parties under which buyer of the option has the right, buys the right. मेरे पास राइट है बॉस, मुझे एक्सरसाइज करना है तो करूँगा, नहीं करना है तो नहीं करूँगा, जा पूरा प्रीमियम मेरा लॉस, और मुझे जब एक्सरसाइज करना है मैं करूँगा, बराबर। ऑब्लिगेशन नहीं है। स्टैंडर्डाइज क्वांटिटी वो पहले से डिसाइडेड होगा। ऑफ अ फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट, तो वो जो मेरा अंडरलाइंग एसेट है अडानी के शेयर के बेसिस पे जो कॉल ऑप्शन या पुट ऑप्शन लिया है वो at a predetermined date, at और before a predetermined rate जो अपना एक्सपायरी है, at a price decided in advance जो इस पे अपन लोग ने वो फ्रीज किया है। ग्रेट, क्लियर एवरीवन? सबस गच्चा एवरीबॉडी गच्चा, ठीक है, डन। मैं आगे बढ़ू क्या? तुम लोग को बोला था मैंने साथ साथ में लिखो। अब आगे बढ़ते हैं। यार तुम लोग भी अलग अलग कलर के पेन यूज कर रहे हो ना, डे वन पे बात हुआ था अपना यार। चलो अब, अब मैं आपको कुछ पूछना चाहता हूं। When the answer देना है आपको, when the option buyer, when the option gives the buyer, when the option gives the buyer of the option right to buy, it is called a, बोलो बोलो, टेल टेल, एंड दूसरा, एंड दूसरा Yes, दूसरा, when the buyer gives the option a right to sell, it is called a, बोलो बोलो, tell tell, correct, put option. समझे क्या? क्लियर है? अरे आरती बोल रही है कि सर हम जो प्राइस पे फ्रीज करते हैं उसका क्या यूज है? अरे उसी के बेसिस पे तो तेरा प्रीमियम ऊपर नीचे होगा। तूने 700 पे फ्रीज किया है अगर, और फिर बाद में मार्केट गया 850 पे, तो 700 पे तूने फ्रीज किया है और 850 पे गया है, तो ये जो डिफरेंस है ना 850 माइनस 700, वो तेरा प्रॉफिट हुआ। अब मैंने फ्रीज किया है 760 पे और मार्केट गया 850 पे, तो मेरा प्रॉफिट तो 90 हुआ। तो जितने पे मैं फ्रीज कर रहा हूं और मार्केट जितना फ्लक्चुएट हो रहा है वो डिफरेंस ही तो मेरा प्रॉफिट या लॉस बताएगा। तो वो तो एक्सरसाइज प्राइस ही तो मेन है जिसपे मैं फ्रीज कर रहा हूं आरती जी, करेक्ट, उससे ही तो प्रीमियम डिसाइड होगा। एकदम मेन है वही प्राइस तो। सही बोला साहब, सही है काजल, एकदम क्लियर एवरीवन। अब एक लास्ट चीज लिख लो और मुझे बताओ क्या इसका जवाब आएगा। For providing the option, for providing the option, the option writer, बराबर, ऑप्शन राइटर जिसको बोलते हैं option seller, charges a price called as बोलो बोलो बोलो, टेल टेल। हाँ भाई बताइए। Absolutely correct answer, Vanshika, Padmavati, everybody. It is called as a premium. एकदम सही जवाब। चलो क्लियर हो गया सब लोग को इधर तक? Everybody is with me? Yes sir. चलो सो यस डन है। चलो अब मैं कुछ टर्म्स लिखते जा रहा हूं, वो टर्म्स का तुम लोग मुझे आइडिया देते जाना, ठीक है ना। सो कॉल या पुट ऑप्शंस में अभी क्या-क्या टर्म्स यूज होते हैं वो टर्म्स अपने को लिखते जाने, ठीक है। जो भी टर्म्स यूज होते हैं वो सब अभी अपन लोग लिख लेंगे, सो that आगे अब जो भी क्वेश्चंस में टर्म्स आएंगे अपने को प्रॉब्लम नहीं आएगा। So terms used in options market, terms used in options market, terms used in options market. आओ आओ तुमको आओ बताऊं तुम्हें ऑप्शंस का फंडा। सबसे पहला ऑप्शंस का फंडा है राइट ऑप्शंस। राइट का मतलब क्या होता है ऑप्शंस मार्केट में? Can I say one option buys the right, other party sells the right. So one party buys the right. उस दिन अपन लोग ने लास्ट लेक्चर में जो ट्रेडिंग किया था तो we were the, we were the rights buyer. अपन ने कॉल ऑप्शन बाय किया, अपन लोग ने पुट ऑप्शन बाय किया। We were the rights buyer, not obligation, we had the right. One party buys the right and other party sells the right. I hope तुम लोग साथ साथ में लिख रहे हो, क्योंकि ये सब अभी जो भी चीज है वो मैं समझा चुका हूं, खाली थियोरेटिकली लिखवा रहा हूं। One party buys the right, other party sells the right. Second, second holder कौन होता है? होल्डर आप, जिसके पास वो राइट है, जिसके पास वो राइट है, you are the holder of the right. So the party who buys the right to buy, buys the right to sell, basically who buys the right, who buys the option, is called as the holder of the option. Is called as the holder of the option. वैसे आपको बता दूं, ये सब चीजें मैं मेरी बुक में दे चुका हूं, बट फिर भी अलग से लिखवा रहा हूं सो that दिमाग में सेट होते जाए। और जो सामने वाला अपने को बेच रहा है उसको क्या कहते हैं? उसको क्या कहते हैं? ऑप्शन सेलर या ऑप्शन राइटर। सो राइटर कौन होता है? राइटर कौन होता है? He who sells the right, correct. He who sells the right is called as the writer or seller of the option. It's called as the writer or seller of the option. ठीक है, डन। फिर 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 कॉल ऑप्शन क्या होता है? कॉल ऑप्शन क्या होता है आपको बोलो? Correct. Can I say right to buy an underlying asset? मेरे पास राइट है, मैं ये भाव पे भाव बाय, बाय कर सकता है, भले ही मार्केट का भाव ऊपर चले गया हो। Correct. So right to buy an underlying asset. अच्छा, कॉल ऑप्शन वाला हमेशा क्या चाहेगा? कॉल ऑप्शन वाला हमेशा क्या चाहेगा? बोलो बोलो, टेल टेल। कॉल ऑप्शन वाला हमेशा क्या चाहेगा? जे बात, वो चाहेगा तेजी, मतलब प्राइस टू इंक्रीज। चलो फिफ्थ, फिफ्थ क्या है? Put option. फिफ्थ क्या है? Put option. पुट ऑप्शन वाला क्या चाहेगा? अ, क्या होता है? Right to sell. अच्छा, वो क्या चाहेगा हमेशा?
Right to sell an underlying asset. Correct. He will always want mandi, price to decrease. Done. Done है, क्लियर है? Okay. Exercise price, exercise slash strike price क्या होता है? Can I say price at which underlying asset can be bought or sold? पर मैं रियल में बाय या सेल नहीं कर रहा हूँ, प्रीमियम के थ्रू मैं बाय और सेल कर रहा हूँ। क्या बात कह दी सर, क्या बात कह दी, समझ रहे हो? मैं कोई रियल में बाय नहीं कर रहा हूँ, बट मेरे पास राइट है बाय करने का, सेल करने का, बट वो मैं प्रीमियम के थ्रू उसको यूज कर रहा हूँ। समझ रहे हो ना, समझ रहे हो ना? Price at which underlying asset can be bought or sold. All right guys, done. Then next, expiry क्या होता है? एक्सपायरी क्या होता है? डेट, भाई कब तक एक्सरसाइज कर देना चाहिए, तो date by which, uh, the option should be exercised, right? Date by which, और वो लिखते हैं वो लोग, ये देखो इधर ब्रैकेट में लिखा है वो लोग ने कब तक का एक्सपायरी है, ये ब्रैकेट में वो लिखेगा कब तक का एक्सपायरी है, समझ रहे हो? The date, and it will always be Thursday, the date by which the right should be exercised. Done. Okay, फिर लास्ट ऑप्शन प्रीमियम क्या होता है? ऑप्शन प्रीमियम लास्ट, तो जब आप राइट बाय करते हो तो आप क्या पे करते हो? Option premium.
आ, किसके नीचे बोल रही है तू वीना? When the buyer buys a right, he has to pay the writer a price. Called as option premium. समझ गए? चलो डन एवरीबॉडी, कहानी को आगे बढ़ाएँ। अरे good point, good point, good point Pari, good point. जो ऑप्शन बायर है, गुड पॉइंट, जो ऑप्शन इधर मैं लिख देता हूँ profit loss, very nice point Pari. जो ऑप्शन बायर है और दूसरा जो ऑप्शन सेलर है, profit unlimited, loss limited to premium. Option seller, profit limited to premium, loss unlimited. Done. Done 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 done.
हाँ भाई, साथ में हो इधर तक सब लोग। Point three and so fast so good. Okay, नहीं नहीं ब्रेक ब्रेक कुछ नहीं लेना, मैं बोलूँगा ना। थ्री एंड फोर देख लो भाई, जिसको जो पॉइंट देखना है फटाफट देख लो। डन। क्या बोल रही है आरती, समझा नहीं तेरा पॉइंट मेरे को। सो, एक समरी बनाऊँ तो ऑप्शन में दो पार्टियाँ होती है, एक ऑप्शन होल्डर जिसको ऑप्शन बायर भी कहते हैं, दूसरा ऑप्शन राइटर जिसको ऑप्शन सेलर भी कहते हैं, बराबर है। जब ये कॉल ऑप्शन बाय करता है तो बेसिकली इसके पास होता है राइट टू बाय। जब ये पुट ऑप्शन बाय करता है तो इसके पास होता है राइट टू सेल। <clears throat> जब ये कॉल ऑप्शन सेल करता है तो इसके पास होता है ऑब्लिगेशन टू सेल, और यहाँ पे आ जाता है इसके पास होता है ऑब्लिगेशन टू बाय। मेरे पास राइट है, मैंने जो एक्सरसाइज प्राइस पे फ्रीज किया है मैं वही राइट वही प्राइस पे बाय करूँगा। मार्केट ऊपर गया मैं वो राइट प्राइस पे बाय करूँगा, ऊपर के प्राइस पे बेचूँगा। वो डिफरेंस बेसिकली प्रीमियम में रिफ्लेक्ट होता है वैसा। डन, क्लियर? वाह, आप समरी का भी समरी बनवा रहे हो। <laughs> अच्छा है ना? ओ हाँ हाँ, मैंने देखे थे जानवी, बट मिस हो गए। आज मेरे को वापस से शाम को व्हाट्सएप कर, I I get back to them. Done, very true Padmavati. चल क्लियर।
हाँ yes yes, premium profit unlimited, option seller का profit limited to premium and अपना लॉस लिमिटेड टू प्रीमियम, उसका लॉस अनलिमिटेड। आरती देख, जो तेरा एक्सरसाइज प्राइस है वो फ्रीज्ड है। अब मार्केट जब बढ़ेगा, suppose right to buy call option लिया है, मार्केट जब बढ़ेगा, समझो 850 पे गया, तो ये जो डिफरेंस है ना, ये डिफरेंस ये ऑटोमेटिकली प्रीमियम से इतना तेरा प्रीमियम बढ़ जाएगा, समझ रही है, इतना तेरा प्रीमियम बढ़ जाएगा, इतना तेरा प्रीमियम इंक्रीज हो जाएगा, वो प्रीमियम की बात चल रही है। मेरे को व्हाट्सएप कर दिया ना तूने Janvi, I check and I get back, मेरे को खाली रिमाइंड कर देना तो मैं कर दूँगा रिप्लाई, रिमाइंड कर देना। चलो डन है Gauss, okay, so far so good, all well. बस एक और चीज बता देता हूँ, दो टाइप होते हैं, वहीं पे कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। कहाँ पे रिस्ट्रिक्शन है? आ, आ, क्या नाम है, आरती? हाँ, पर पुट में रिस्ट्रिक्ट हो रहा है प्रॉफिट प्रीमियम पे, वो किस प्रीमियम की बात कर रहा है? कोई रिस्ट्रिक्शन कहीं पे भी नहीं है। पुट में भी अनलिमिटेड प्रॉफिट है और कॉल में भी अनलिमिटेड प्रॉफिट है। तो ये जो इधर मैंने लिखा है, मैंने यहाँ पे कहीं पे लिखा है क्या कि पुट का ऑप्शन, सॉरी ये प्रॉफिट अनलिमिटेड खाली कॉल वाले का है, ये प्रॉफिट अनलिमिटेड खाली पुट वाले का है, नहीं लिखा ना, मतलब ये सबका है। आरती कंफ्यूज मत कर अपने आप को अननेसेसरीली, समझा? सो ये तेरा प्रॉफिट अनलिमिटेड पुट का भी है कॉल का भी है, टेंशन मत ले। चलो एक लास्ट खाली छोटा सा चीज बता रहा हूँ, फिर दे रहा हूँ ब्रेक। वो है कि ऑप्शंस में दो तरह के ऑप्शंस होते हैं, कॉल और पुट, वो ठीक है, बट टू वेराइटीज लिख लो या two varieties of options based on expiry, and इसमें दो पार्ट है, अमेरिकन और यूरोपियन।
यहां पे can be exercised at any time before expiry. European में can be exercised only on the date of expiry. बस ठीक है, ये लिख लो और अब एक ब्रेक ले लो, हक से ब्रेक बनता है। चल, आ, तेरे को क्लियर हुआ क्या आरती? आरती कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है प्रॉफिट में, तू कॉल पे भी अनलिमिटेड प्रॉफिट कमाएगी, तेरे पास राइट टू बाय है तो, और तू पुट पे भी अनलिमिटेड प्रॉफिट कमाएगी, तेरे पास राइट टू सेल है तो। चलो डन, और कोई डाउट है तो पूछ लो, otherwise will take a short break. तो सर अमेरिकन ऑप्शंस का प्रीमियम ज्यादा होता होगा ना, सही पकड़े हैं? यस, अमेरिकन ऑप्शंस का प्रीमियम, अमेरिकन ऑप्शन जो भी होते हैं उनका प्रीमियम ज्यादा होता है, बिल्कुल हाँ, बिल्कुल सही जवाब। अरे कहाँ लिमिटेड वर्ड यूज हुआ है, ये देख, ये, ये आरती तू गई, तू गुम गई, ये ऑप्शन सेलर है और आरती को लग रहा है ये पुट ऑप्शन सेलर है। Aarti I am sorry but आप पूरी तरह से गेम से बाहर हो चुकी है। ये पुट ऑप्शन का सेलर नहीं है। ये यहां पे इसने वर्ड सेल देखा तो उसको लगा पुट ऑप्शन, ऐसा नहीं है। ये ऑप्शन बायर होता है, इसमें कॉल ऑप्शन का भी बायर होता है, इसमें पुट ऑप्शन का भी बायर होता है। और जो ये ऑप्शन सेलर होता है, ये ऑप्शन सेलर भी कॉल ऑप्शन का भी सेलर होता है एंड पुट ऑप्शन का भी सेलर होता है। तो आप कॉल ऑप्शन बाय करते हो, उसमें आपका प्रॉफिट अनलिमिटेड है। जो आपको कॉल ऑप्शन सेल कर रहा है वो कॉल ऑप्शन सेलर है। जब आप पुट ऑप्शन बाय करते हो तो वो पुट ऑप्शन सेलर है। जब मैं पुट ऑप्शन बाय करता हूं, मेरा पुट ऑप्शन का प्रॉफिट भी अनलिमिटेड है और वो पुट ऑप्शन का सेलर है। वैसे ही कॉल ऑप्शन का भी सेलर होता है जब मैं कॉल ऑप्शन बाय करता हूं। आरती I hope आप समझ में आ गया होगा। मुझे समझ गया था तेरा डाउट, बट मैं तेरे से निकलवाना चाहता था और मैं चाहता था मैं ये पॉइंट पे आऊं क्योंकि तेरे जैसा और भी लोगों को डाउट है, बट शायद सब पूछ ना रहे हो। सो गुड, तूने ये चीज निकलवाई और ये चीज मैंने लिख ली।
कॉल ऑप्शन का बायर होता है, पुट ऑप्शन का भी बायर होता है। कॉल ऑप्शन का सेलर होगा, पुट ऑप्शन का भी सेलर होगा। कॉल ऑप्शन का बायर कॉल ऑप्शन के सेलर के साथ, पुट ऑप्शन का बायर पुट ऑप्शन के सेलर के साथ। ये ऑप्शन सेलर मतलब ऑप्शन टू सेल पुट, गलत, वैसे उसको इंटरप्रेट नहीं कर रहा है, ठीक है। Option buyer will be a call, will be a put buyer. अपन ने कल पुट ऑप्शन भी बाय किया था जब लाइव ट्रेडिंग किया था, ऐसा समझी? Yes, yesterday it was American option and usually India में अमेरिकन ऑप्शन ही चलता है। थियोरेटिकली ये खाली ये देखो, मालूम है close ended fund open ended fund याद है म्यूचुअल फंड्स में? Close ended fund open ended fund याद है म्यूचुअल फंड में? नहीं सर, भूल गए सब कुछ, याद नहीं अब कुछ, तो अब क्या बोले। तो वैसे ही यहाँ पे प्रेफरेबल ओपन एंडेड होता है कि क्लोज एंडेड, सोच समझ के याद करके बताओ। बस वैसे ही American and European call option है वैसा। चलो I hope we are clear guys. अब इसको और सॉल्व करेंगे तो क्लैरिटी आएगा। बेसिकली अपने को प्रैक्टिकल भी तो सॉल्व करना है ना, तो अब क्लैरिटी आ जाएगा। चलो लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक, मिलता है ब्रेक के बाद। हाँ, सो वैसे ही अमेरिकन ऑप्शन ओपन एंडेड जैसा है, अमेरिकन ऑप्शन ओपन एंडेड जैसा है, बिंदास कभी भी आओ कभी भी जाओ। और यूरोपियन ऑप्शन क्लोज एंडेड जैसा है। तो अपन लोग ने देखा मेजोरिटी म्यूचुअल फंड्स क्या होते हैं, ओपन एंडेड होते हैं, तो मेजोरिटी ऑप्शंस भी अमेरिकन ऑप्शन होता है, फ्लेक्सिबिलिटी है इसकी, ठीक है। चलो मिलते हैं ब्रेक के बाद, जिसको ये लिखना है वो लिख सकते हैं। थैंक यू। दस मिनट का ब्रेक मैक्सिमम, मिलते हैं, बाय। और सुनो सुनो, ब्रेक के बाद सम सॉल्व करेंगे या सम्स, मजा आने वाला है। हाँ।